मौसम के नजारे देखो दोस्तों यहां से है गाइज वर्ट सब कैसे हैं आप सब आप सब अच्छे होंगे and welcome back to my channel अभी हो रहा है टाइम सुभे की 11 हो मैं आया हूँ आज परताब नगर और जिस लोकेशन में मैं अभी हूँ यहां पर है परताब नगर राजा का महल तो मैं आपको दिखाता हूँ राजा का महल तो गाइज अभी मैं दिखाता हूँ आपको राजा का महल यहां पर हुआ करता था और राजा का महल की अभी क्या इस्तिति है वो भी दिखाता हूँ गाइज ये है परताब नगर में राजा का महल जो कुछ टाम तक राजा का महल वा करता था बैट अभी तो ये किस इस्तिति में है वो दिखाता हूँ आपको और ये परताब नगर परताब सा के महल का नाम है तो यहां के राजा वा करते थे परताब का महल था और अभी जो इस्तितेश की ये चक करें आप अभी ये महल कम और गोसाला ज्यादा लग रही है यहां पर आप देख सकते हैं चारों तरफ गोवरी गोवर हैं तो कुछ इस तरह से हुआ करता था दोस्तों राजा का महल ये देख लीजिए आप और उस टाइम के अको काफी ज्यादा ठंड होती है तो उसलिए बनाए गए ते राजा की द्वारा और कुछ इस तरह से दोस्तों राजा का महल और एक और रूम है बड़ी इसकी भी इस्तिती वही है चारों तरफ गोवरी गोवर हैं यहां पर जबी यहां पर कोई रहता नहीं है तो पहले यहां आप और कारिगरी देख लिए उस टाम पर कैसे हो रही थी राजा की महल में और आभी देख लिए दिवालों की क्या हालत करती है लोगों ने और एक और रूम है और काफी रूम है इस पर और सभी रूम खुले हैं और आप देख सकते हैं यहर पास होने के लिए बड़ी दोरा देख लिए आप और काफी यूनिक तरह से बना रखा है तो में एंट्री यही है जो में हॉल है और एक रूम है एक यह है और यह एक जिट है इसका और यहां से आप देख लिए और हवाएं देखे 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 दोस्तों यहां पर किस तरह से चल रही है तो गाइज कि कोई गाई है नहीं यहां पर और आपने देखा होगा राजे के महल उस टाइम पर किस तरह से बनाया गया है और काफी बारिकी से काम हो रखा है राजे के महल पर और बहुती यूनिक काम हो रखा है और काफी हवादार बना रखा हो इतनी हाइट पर है कि यहां से चारों तर तरह से राजा का महल हुआ करता था वह यह जो महल है यह परताब नगर के परताब सार राजा का था अभी मैं बहार आ चुका हूं दोस्तों और यह दिखाता हूं राजा के महल का आपको complete view और यहां से क्या क्या दिखता है चारों तरफ और पास में इंटर कोलीज भी है तो व और यहां का जो मोसम है गाइस वह आप देख लीजिए पूरे कोरा ही कोरा लगा है चारों तरफ अलंकि अभी सर्थी श्टार्ट में हुई है तो फिर भी यहां पर कोरा ही कोरा रहता है यहां पर बारों मैंने और इसलिए ऽैसरों से राजा को इस जगहाता प्संदी इसलिए उन्होंने यहां पर अपना माहल पन वाया था और काफी रोमान चक नजारें यहां के और सब्सिद्दिन आजह माहल आने नहीं जब गये तो कोई राज राजय के सामान जो भी हुआ करता था इस महल में उन सब की रक्षा के लिए कोई था तो फिर उसके बाद पठसासन के पास चला गया और दीरे इसकी बूरी लग गई राजय के जो अंदर सामान हुआ करते थे यूनिक सामान और अभी ये इस इस्तिति में अभी यहां पर कोई भी नहीं है केर करने वाला अब से बिल्डिंग ये बिल्डिंग बच्ची है अंदर कुछ सामान नहीं है और यहां पर बच्चे स्कूल की बच्चे यहां पर पास में इंटर को लेज़े तो यह अभी खेल रहे हैं अब ग्राउंड एक वीजिए और व्यू देख वीजिए मौसम के नजारे देखो दोस्तों यहां से और यहां पर कुछ और बच्चे यह भी खेल रहे हैं कवेटी और देखो यहां पर ठंड लगने लग गई है तो दी कह रही है कि घड़ चलते हैं कि गाईज यह इंटर को लिस आप देख सकते हैं यहां पर यहां से नीचे उतरते हैं यह रोड के लिए रास्ता और अभी वापस जा रहा हूं दोस्तों गर और आपने राजा का महल देखा होगा तो काफी यूनीक है और काफी टॉप है और बहुत अच्छा है उस एक वोडिंग है बट अभी केर नहीं हो पा रही है और ऐसी खंडर पर रखा है बट उस ट टॉप पर है कि आपने देखा होगा चारों तरफ को रही कोरा लग रखा है तो उस टाइम पर राजा जो लोग होगा करते थे वो टॉप की जगह चूस करते थे अपने महल के लिए ताकि उन्हें अपने एरिया को चारों तरफ देखने को मिल सके तो अपने महल से ही वो चा भी जो है राजे की महल की इस्तिती वो थोड़ा बहुती मंदब खराप हो गई है विकोज अभी कोई केर नहीं करता है तो चलते हैं दोस्तों आप घर और आज के इस व्लोग को करते हैं यहीं पर समात आई होप आपको वीडियो पसंद आए होगी वीडियो पसंद आए तो व